किसान भाइयों नमस्कार, खेती किसानी में आपका स्वागत है। मेरे किसान साथियों, सिजेंटा की जो टॉप टू वैरायटी है, इसके बारे में हम आज के वीडियो में आप लोगों को बताने जा रहे हैं, जो कि लक्की और सुहासिनी है। मेरे किसान साथियों, लक्की और सुहासिनी कैसी वैरायटी, इसको कब लगा सकते हैं, इसे लगाने का उचित समय क्या होता है। मेरे किसान साथियों, आ, जब भी आप गोभी की खेती कर रहे हैं तो इसका एक टाइमिंग होता है, टाइमिंग पे आपको ध्यान देने की ज़रूरत होती है, कौन सी वैरायटी हम कब लगा रहे हैं। तो मेरे किसान साथियों, आज चलिए हम बात कर लेते हैं सिजेंटा की सुहासिनी की। तो सुहासिनी के बारे में आप लोग अधिकतर किसान ये बात को जानते हैं कि सुहासिनी जो है लगभग साठ से सत्तर दिन में तैयार होने वाली वैरायटी है और ये इसकी जो उपज होती है, उपज लगभग सवा किलो से डेढ़ के जी तक होती है। मतलब सवा के जी से डेढ़ के जी तक, वन के जी से लेकर डेढ़ के जी तक इसकी उपज मानी जाती है। अगर हम इसे वैज्ञानिक तरीके से करते हैं, अच्छी तरह इसका देख रेख करते हैं, अच्छी तरह इसमें फर्टिलाइज़र का उपयोग करते हैं, तो ये उत्पादन के मामले में नंबर वन माना जा सकता है। लेकिन लगाने की अगर समय की बात करें तो सुहासिनी के मेरे किसान साथियों, वैसे तो सितंबर से ही नर्सरी डाली जा सकती है, लेकिन सितंबर के बाद आप अक्टूबर में भी नर्सरी डाल सकते हैं, अक्टूबर के बाद आप नवंबर महीने में भी नर्सरी डाल सकते हैं और दिसंबर की शुरुआती दौर में भी आप इसकी नर्सरी डाल सकते हैं। मेरे किसान साथियों, इसके बाद की हम बात कर लेते हैं अगर सुहासिनी की, तो सुहासिनी आपकी नंबर वन की वैरायटी है और इसको आप लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छी और उपज देने वाली वैरायटी है। मेरे किसान साथियों, आगे हम चलते हैं, बात करते हैं लकी की। लकी क्या है, लकी कब लगाना चाहिए। वैसे तो मेरे किसान साथियों, लकी को आप अप्रैल महीने तक भी हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। मेरे किसान साथियों, इसको लगाने का जो आ, सही समय है, सही समय आप इसकी नर्सरी आप लगभग लगभग नवंबर और दिसंबर महीने में डाल सकते हैं। जनवरी से ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। जनवरी में भी नर्सरी अगर इसकी डाल रहे हैं, मतलब पंद्रह जनवरी, बीस जनवरी, पच्चीस जनवरी तक ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। इसके बाद इसका ट्रांसप्लांट न करें। मैं समस्त किसान भाइयों से बताना चाहता हूँ, क्योंकि ज़्यादा गर्मी में यह भी नहीं सहनशील होता है और फ्रूटिंग के मामले में आ, अच्छा खासा नहीं देखने को मिलता है। तो आप जनवरी, पंद्रह जनवरी, बीस जनवरी तक इसकी रोपाई कर दें तो बेहतर है। मरती मतलब नर्सरी आपको दिसंबर में ही डालना पड़ेगा। मेरे किसान साथियों, इसके बाद हम बात कर लेते हैं लकी की। तो लकी एक ऐसी वैरायटी है जो कि लगभग लगभग डेढ़ किलो से लेकर दो किलो और ढाई किलो वज़न दे सकता है। अगर आप नवंबर के महीने में इसकी नर्सरी डाल रहे हैं और दिसंबर में बुआई कर दे रहे हैं तो दो किलो से लेकर ढाई किलो तक इसकी वज़न दे सकता है मेरे किसान साथियों। अब रही बात आप इसको लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, मेरे किसान साथियों बहुत से किसानों का ये डिमांड होता है। तो मेरे किसान साथियों, अगर आप पछेती गोभी लेना चाहते हैं तो इसको ज़रूर लगाएँ। वज़न के मामले में थोड़ा बड़ा है, लेकिन पछेती समय में बड़ा गोभी बिक जाता है। लेकिन अगर मेरे किसान साथियों, अगर आप ये बड़ा फुल साइज़ का गोभी नहीं लगाना चाहते हैं तो आप इसको न लगाएँ, क्योंकि ये बड़ा फूल का इसका साइज़ होता है। अगर समय पर सही समय जो इसका है, सही समय पे इसकी नर्सरी तैयार कर दी जाए, इसके खेत में ट्रांसप्लांट कर दिया जाए तो ये उपज के मामले में हम मानते हैं कि नंबर वन है। लेकिन इसका सही समय क्या है? सही समय नवंबर महीना है। नवंबर महीने में इसकी नर्सरी डाल दें, दिसंबर में बुआई कर दें, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में ये हार्वेस्टिंग होगा, ये वज़न के मामले में नंबर वन आएगा। मेरे किसान साथियों, अब हम बात कर लेते हैं कि इसकी देख रेख जब तक कटाई न हुआ हो, खाद पानी खर्चा एक लागत क्या पड़ जाती है। तो मेरे किसान साथियों, अगर आप वैज्ञानिक तरीके से करते हैं तो आपकी कम ला, लागत होगी, अगर जैविक तरीके से करते हैं तो और कम लागत होने वाली है। मेरे किसान साथियों, आप जैविक तरीके से भी इसमें आप फसल ले सकते हैं और रासायनिक तरीकों से भी फसल ले सकते हैं। लेकिन मेरे किसान साथियों, जैविक तरीके से जो फसल लिया जाता है बहुत कम बजट में तैयार हो जाता है। रासायनिक तरीका है कि आप डीएपी का सबसे ज़्यादा उपयोग करें, डीएपी के साथ साथ आप पोटास का उपयोग कर सकते हैं। मेरे किसान साथी, यूरिया का उपयोग आप नाम मात्र के बराबर करें तो ही बेहतर रहेगा, क्योंकि यूरिया गोभी के फसल के लिए नुकसानदायक होता है। तो मेरे किसान साथियों, इस बात को ध्यान रखने की आपको ज़रूरत होती है कि आप जब भी खेती करें तो अच्छी तरीके से करें और वैज्ञानिक तरीके से करें। मेरे किसान साथियों नमस्कार, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो।